Hello everyone, welcome to my channel Learn With Fayeja. आज का हमारा VIDEO LECTURE रहेगा Itching पे, यानी कि पूरे शरीर में खुजली आना, तेज़ी से जो खुजली आ रही है उस पर हमारा VIDEO LECTURE रहेगा कि हमारी शरीर में जो खुजली आ रही है उसके कौन-कौन से कारण हैं, लक्षण क्या है और उपाय क्या है। तो चलिए सीखते हैं कि आज हम क्या-क्या सीखेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे Itching, Itching है क्या, Itching कैसे होती है, उसके कौन-कौन से सिम्टम्स रहते हैं, उसके कौन से कॉजेस यानी कि कारण रहते हैं और Treatment यानी कि जब भी Itching हो रही है तो उसमें हम कौन-कौन सी दवाइयाँ या फिर मेडिकेशन ले सकते हैं। तो चलिए बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि जब भी हमें Itching होती है तो Itching का मतलब क्या है, यानी कि इरिटेशन सेंसेशन। हमारी बॉडी में कुछ इरिटेटिंग सेंसेशन हो रहा है जिसके कारण लोगों को स्किन के ऊपर स्क्रैचेस आ जाते हैं। कभी कभार ऐसा फील होता है कि इस स्क्रैच के कारण पेन होता है, बट ये पेन डिफरेंट होता है कि किसी कारण के आ, साथ खुजली हो सकती है शरीर में। अब हम देखें कि कहीं ना कहीं लोगों को ऐसा लगता है कि ये जो Itching है, जो एक्सपीरियंस हो रहा है Itching का, वो एक शरीर के एक जगह पे होता है, बट एक जगह से वो दूसरी जगह तक फैल रहा है, उसके कारण हमें ज़्यादा Itching हो रही है। और इस Itching के कारण क्या होगा, आ, हमारी बॉडी पे रैशेस आ सकते हैं, यानी कि हाइव्स बन सकते हैं। अगर ये आप यहाँ पे देखें, ये जो पूरा पोर्शन है वहाँ पे हाइव्स बन गए हैं। हाइव्स में क्या होता है कि रैशेस आ रहे हैं, ये जो पूरा जो पोर्शन है वो उपसा हुआ है। तो इस तरीके से रैशेस बन सकते हैं आपके बॉडी पे। तो चलिए सीखते हैं कि कौन-कौन से सिम्टम्स रहेंगे। स्मॉल बम्प्स ऑन स्किन, हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कि ये जो बम्प्स बन रहे हैं ये आ, उसके कारण हो सकता है इरिटेशन रहती है बॉडी में, इरिटेशन के कारण खुजली आ सकती है, रैशेस बन सकते हैं जैसे कि हाइव्स थे, रैशेस थे जो कि पूरी बॉडी पे बम्प्स आ गए थे। ड्राई स्किन के कारण भी हमें Itching हो सकती है। एंड एबनॉर्मल सेंसेशन यानी कि नंबनेस, टिंगलिंग, प्रिकिंग, यानी कि कभी ऐसा लगता है कि कोई जगह पे कुछ ऐसा चुभ रहा है जिसके कारण आपको खुजली आना स्टार्ट हो जाता है, और क्राउलिंग। तो ये जो सारे सिम्टम्स है वो Itching के हैं। अब कॉजेज़ के बारे में से देखें कि कौन-कौन से कॉजेज़ के कारण आपको खुजली आ सकती है। Itching also occurs due to disturbance in the immune system in the body. जब भी हमारी बॉडी की इम्यून सिस्टम डिस्टर्ब हो जाती है तो उसके कारण हमें खुजली आ सकती है, Itching हो सकती है। अब स्किन की कौन-कौन सी कंडीशन है जिस कंडीशन में Itching हो सकती है, like eczema, psoriasis, dry skin है, तो ये जो सारे डिजीजेस है उस डिजीज में हमें खुजली आ सकती है, Itching हो सकती है।
सम केसेस में डायबिटिक के जो पेशेंट है उसे भी स्किन की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि खुजली आ सकती है। अगर आपको कोई एलर्जन है या फिर कोई ड्रग्स है उसके कारण हाइपर सेंसिटिविटी हो रही है तो उसके कारण भी आपको Itching की प्रॉब्लम हो सकती है। अब यहाँ पे देखें कि समटाइम्स कोई केमिकल है या फिर कोई कॉस्मेटिक है या फिर कोई ऐसा सब्सटेंस है जिसके कारण आपको इरिटेशन हो रहा है। इरिटेशन के कारण क्या होगा, Itching जैसा फील होगा। Parasite such as pinworm, scabies, head and body lice. जब भी आपके बॉडी पे या फिर हेड में लाइस यानी कि जुएं आ जाना, तो ये सारे ये जो सारे पैरासाइट्स है उसके कारण भी हमें खुजली आ सकती है। सम केसेस में प्रेगनेंसी में हमें स्ट्रेच मार्क्स हो रहे हैं तो उस वो जो स्ट्रेच मार्क्स हो रहे हैं उसमें क्या होगा कि आपको आपकी जो स्किन है वो स्किन की जो कंडीशन है वो टाइट हो गई है, उसके कारण आपको रैशेस आ सकते हैं, खुजली आ सकती है। Now another causes is liver, kidney and thyroid disease. अगर आप ऐसे कोई डिजीज़ के सफ़र कर रहे हैं तो उस कंडीशन में भी आपको खुजली की प्रॉब्लम हो सकती है, Itching आ सकती है। सर्टेन कैंसर्स, कैंसर से भी आपको हो सकता है। अगर आप कैंसर की Treatment ले रहे हैं तो उस Treatment की लाइक कोई ऐसी ड्रग है जिससे कि आपको साइड इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं तो उस साइड इफ़ेक्ट्स में भी आपको Itching आ सकती है, खुजली हो सकती है। Disease that can affect the nervous system may cause skin itching. ये जो डिजीज़ हो रहे हैं उस डिजीज़ के कारण वो डायरेक्टली अफेक्ट करेगी हमारी नर्वस सिस्टम पे। अब नर्वस सिस्टम पे अफेक्ट कर रही है तो हमें ऐसा फील हो रहा है कि स्किन पे इचीनेस आ रही है, यानी कि खुजली आ रही है। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा एक ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का कोर्स है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से डायरेक्ट आप हमारा जो study material है या फिर VIDEO LECTURE है तो वो डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि Itching में हम कौन-कौन से Treatment ले सकते हैं। अगर यहाँ पे हम देखें तो आप Home remedies ट्राई कर सकते हैं, यानी कि cold compress application of affected part. जब भी Itching का या फिर बर्निंग सेंसेशन ऐसा कुछ हो रहा है तो आप कोल्ड कंप्रेशन एप्लीकेशन या फिर कोल्ड क्रीम लगा सकते हैं, आइस यूज़ कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि स्वेलिंग कम होगी, Itching का जो एरिया है वो कम हो जाएगा। Use skin moisturising lotions. Skin moisturising क्या करता है, जो अफेक्टेड एरिया जहाँ पे इरिटेशन है उसे वो स्वेलिंग को कम करता है। टेकिंग ल्यूक वार्म वाटर और ओटमील बाथ, तो आप उसका भी बाथ ले सकते हैं, तो उससे भी आपको जो रैशेस बन रहे हैं वो कम हो जाएंगे। Take bath with neem leaf extract in water. अब नीम का रोल क्या है? नीम का जो रोल है वो इंसेक्टिसाइड है, यानी कि जो भी डेंड्रिफाइजेस है ओरल में या फिर आपको कोई स्किन डिजीज है तो वो उसे ट्रीट करता है।
Then इसका इलाज कैसे कर सकते हैं? Take proper bath using medicated soap. Market में एंटी फंगल्स मेडिकेशंस आती है, एंटीबैक्टीरियल मेडिकेशंस आती है, तो प्रॉपर मेडिकेटेड जो सोप मार्केट में मिल रहे हैं तो वो सोप से भी आप बाथ ले सकते हैं, नहा सकते हैं। Over the counter hydrocortisone cream, O T C जो क्रीम आती है हाइड्रोकोर्टिजोन की, वो भी आप लगा सकते हैं। Over the counter antihistamine tablet, antihistamine tablet आती है जो कि एलर्जी के लिए स्पेशल है, तो वो आप ले सकते हैं। अब यहाँ पे देखें कि कोकोनट ऑयल जो कि होम रेमेडीज़ में है, जबकि आपको स्किन पे रैशेस हो रहे हैं या फिर Itching या फिर एलर्जी जैसा लग रहा है, तो वहाँ पे आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि अफेक्टेड पार्ट है जो है वहाँ पे रैशेस है, स्वेलिंग है, वो कम हो सकती है। या फिर आप फ्रेश एलोवेरा जो जेल है वो भी लगा सकते हैं। Then नीम लीफ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। Then नीम लीफ पेस्ट, जो कि मैंने आपको बताया कि नीम एक इंसेक्टिसाइड प्रॉपर्टी का है, जिससे कि स्किन की जो कंडीशन है वो दूर करती है, वो एक फंगीसाइडल प्रॉपर्टी भी प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पे देखें तो मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट स्किन प्रोटेक्शन यानी कि कैलामाइन लोशन अवेलेबल है जो कि एलर्जीज के लिए आ, बनाई जाती है, तो वो आप लगा सकते हैं, स्किन कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। सनबर्न है तो ये जो सारी स्किन की प्रॉब्लम है उस कंडीशन में हम कैलामाइन लोशन जो है वो ले सकते हैं। अब कोल्ड कंप्रेस, कोल्ड कंप्रेस में क्या आएगा कि आप आ, आपकी जो बॉडी है वहाँ पे आप आइस यूज़ कर सकते हैं, या फिर कोल्ड वाटर में आप क्लोथ डीप करके उससे कोल्ड कंप्रेस की मेथड यूज़ कर सकते हैं। Then यहाँ पे आइस वाटर बैग है, वो भी आप अफेक्टेड पार्ट पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ड्राई स्किन है तो उस ड्राई स्किन पे आप स्किन मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं, जो कि मार्केट में संतूर, नेविया, वैसलीन का डिफरेंट ड्राई स्किन रिपेयर के लिए स्पेशली बनाया जाता है, तो वो आप मॉइस्चराइजर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है आप जो ल्यूकवार्म वाटर से बाथ ले रहे हैं, ओटमील से बाथ ले रहे हैं, तो ल्यूकवार्म लूकवार्म जो वाटर बाथ है वो हम कैसे लेंगे? A bath in which patient body expect the head is immerse in water from 94 degree to 96 degree Fahrenheit for 15 to 60 minute. तो आपका जो हेड है उसे एक्सेप्ट करके आपकी जो बॉडी का पूरा पार्ट है वो 15 टू 60 मिनट तक डीप रखना चाहिए, यानी कि आपको ल्यूकवार्म वाटर से बाथ लेना चाहिए, नहाना चाहिए। अब ओटमील, ओटमील बाथ कैसे लग, ले सकते हैं? ओटमील यानी कि जई का दलिया। तो लूकवार्म वाटर एड ओटमील, जो लूकवार्म वाटर था उसमें हम ओटमील ऐड करके उसे 15 टू 10 मिनट तक सोक करने के लिए रख सकते हैं। एंड आफ्टर that हम जेंटली पेट करके उसे नहा सकते हैं।
Now another medication is market में कौन कौन से सोप अवेलेबल है, तो मेडिकेटेड जो सोप आते हैं वो मेनली ऐसे इंग्रेडिएंट को कंटेन करता है जो कि स्किन की जो डिजीज़ है, Itching है, उसकी Treatment में हेल्प करता है, like anti fungal agent, anti itching agent, skin moisturisers, antiseptic agent and antibiotics. तो ये जो सारी ड्रग्स है वो स्किन की Itching यानी कि डिजीज़ है तो ऐसे Treatment को हेल्प करती है। अब यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे अवेलेबल है betamethasone cream, white ointment and Whitfield ointment. तो ये जो सारे मार्केट में अवेलेबल है वो आप लगा सकते हैं। Then उसके बाद है कॉर्टामिटोन, जो कि एक scabicidal and general antipruritic agent है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं रैशेस में। It is a prescription lotion based medicine that is applied to whole body to get rid the scabies parasite that burrows under the skin cause itching. जब आपको स्किन स्किन की Itching हो रही है तो उसे रीड करने के लिए आप ये जो मेडिसिन है वो ले सकते हैं। Then एंटीहिस्टामाइंस में है brompheniramine, cetirizine, levocetirizine, chlorpheniramine, clemastine, diphenhydramine, fexofenadine, loratadine. तो ये जो सारी ड्रग है वो एंटीहिस्टामाइन की है। अब एंटी फंगल में देखें कौन कौन से मेडिकेशन अवेलेबल है, clotrimazole, econazole, miconazole, oxiconazole, ketoconazole, fluconazole, itraconazole and voriconazole. तो ये जो सारी ड्रग है वो एंटी फंगल एजेंट है जो कि मार्केट में ड्रग्स, क्रीम है, ऑइंटमेंट है, उन सब में अवेलेबल है। Then यहाँ पे है एंटीबैक्टीरियल। एंटीबैक्टीरियल में कौन कौन से मेडिकेशन है, sulphur. Sulphur is a antibacterial agent. Sulphur का रोल क्या होता है, is applied to the skin for dandruff and and itching skin infection cause by mites. जो स्कैबिज से आपको स्किन का इन्फेक्शन हो रहा है उसे वो हील करेगा, ट्रीट करेगा। It is also applied to the skin for acne and skin redness. जब भी आपको रोजियस, रोजेसिया यानी कि स्किन जो कंडीशन हो रही है, स्किन रेड हो रही है, तो उस कंडीशन में भी हम एंटी माइक्रोबियल जो एजेंट्स है या लाइक एंटी माइक्रोबियल जो एजेंट्स है यानी कि सल्फर, उसे हम अप्लाई कर सकते हैं हमारी बॉडी पे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा, तो आप ये मेरा जो वीडियो है वो ज़रूर से देखें। ऐसे ही डिजीज़ के इस बारे में अगर आपको स्टडी करना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारा जो कोर्स है वो भी आप परचेज़ कर सकते हैं। Thank you for watching my video.